चाल चत्र अभ्यान की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं हमारे अभ्यान का सहयोग करने के लिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर जाएं आज की जो ये सरकारे हैं जब से किसान में फूट पड़ी है हमको धर्म के नाम पर बाटने का काम किया गया है हमको समझना होगा हमको इनकी नियत को समझना होगा टार्जेट पड़ान करो जो किसान की कहा उचकी कहो अज दिए ठीटिक वड़ी तकाइच दो कि नब से कुचा शुटा शुटा पर जो किसान है उसमें हिंदू के मुसल्मान के रो है तो सम खिसानी किसानी के लिए अरवेरा में वीच दिन का टाइम में आठ दिन है आठ दिन होगो भी गई बीवीच दिन में रहे दो आठ दिन भी निगठ रहे समत है एक चीज बता हो, जब गन्य का वाओ ही है परदेश है वो हमारे जिले शामळी का है और गन्यमंतरी के होते हुए भी हमारे साथ किसानों के खिलवाड किया जा रहे शामली मील का 210 करोड रूपया जो है पिछले साल को और इस साल का पकाया है किसान भुखमरी की कगार पचलागा पच्छे जो है उनके स्कूल नी जा पाते है क्योंकि किसान फीस देने के लिए नहीं है गरीब आदमी जिसके बाप दादने दूद तक निवे चताज दूद बेच के जो अपना कुजारा चलाने के लिए मजबूर है अगर ये आंदोलन गरने का अगर हमारा पेमेंट ना हुआ तो ये आंदोलन पच्छी में उत्तर परदेश की हर फेक्टरी में पहुच जागा हम रमाला समय सेकारी चिन्ली मिल खेतर के किसान गल से हम भी अपने मिल को चिन्ली मिल को बंद करेंगे और यहां आजारों की तादाद में रम शामली मिल गेट पर पहुचेंगे बस सरकार को मरा दो है यू कहना है बया तो एक खोल दो भारे पीसे तुए तो इसका बाब अडवा है तो अर निपादी का सरकार भी नी रह ने किया